पार्टनर को आपकी याद में पागल कैसे बनाएं, आज इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे। लेकिन कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने बताया था कि जब कोई आपको इग्नोर कर रहा है या आप पे फोकस नहीं कर रहा, आप पे ध्यान नहीं दे रहा है, तो आपको उसके साथ क्या करना है। उस वीडियो को काफ़ी लोगों ने देखा और काफ़ी लोगों ने बोला कि मेरी समस्या, मेरी सिचुएशन ऐसी है। कुछ लोगों ने तो ऐसा बोला कि हम सब करके देख चुके हैं, कई दिनों तक हमने उनसे बात भी नहीं की, उन्हें इग्नोर किया, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो आज हम बात करेंगे, वैसे तो मैंने कई वीडियो इस टॉपिक पे बनाए हुए हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे कि हम इम्प्लीमेंट कैसे करें, अप्लाई कैसे करें, क्योंकि लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा कि जो वीडियो में बताया जा रहा है ये सुनने में तो बहुत ईजी लग रहा है, लेकिन इसे हम अपनी लाइफ में अपने पार्टनर के साथ कैसे इम्प्लीमेंट करें, कैसे अप्लाई करें। तो आज हम अप्लाई करने के बारे में जानेंगे कि कैसे अप्लाई किया जा सकता है और अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो क्या कमियां हैं जिसकी वजह से आप अप्लाई नहीं कर पा रहे हो। तो जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। जो चीज़ें हमें वीडियो में बताई जाती हैं, सुनने में जो चीज़ें बहुत ईजी लगती हैं, उन्हें हम अपनी लाइफ में अप्लाई क्यों नहीं कर पाते हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कैसे अप्लाई करें तो वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो हम कंटिन्यू रखेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों के माइंड की एक्सरसाइज के लिए एक सवाल। एक औरत ट्रेन में सफ़र कर रही थी। जब ट्रेन प्लेटफॉर्म पर रुकी तो उसका पति पानी लेने चला गया। उसी वक्त टीटी आ गया। टीटी ने टिकट मांगा तो उस औरत ने कहा कि टिकट मेरे पति के पास है। टीटी ने उसके पति का नाम पूछा तो उस औरत ने बताया कि हमारे यहाँ पति का नाम नहीं लेते हैं। जब पति ने जोर दिया तो औरत ने कहा, मेरे पति का नाम वो है जिससे ट्रेन चलती है और रुकती है। टीटी समझ गया और चला गया। अब आप बताइए उस औरत के पति का क्या नाम था। सही जवाब देने वालों के नाम मैं हर संडे सुबह आठ बजे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर लाइव अनाउंस करती हूँ, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे मैं जो चीज़ें पहले बता चुकी हूँ उन्हीं चीज़ों पे डिस्कस करूंगी, लेकिन उन्हें अप्लाई कैसे करना है मैं आज ये बताने वाली हूँ। उसे आपको ध्यान से समझना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। मान लीजिए अगर हम वीडियो में बताते हैं कि आपको अपने पार्टनर को इग्नोर करना है, हमेशा आपको ही पहले कॉल नहीं करना है, उसे भी मौका देना है कॉल करने के लिए। अगर हम आपसे कहते हैं कि अगर आपका पार्टनर आपको इग्नोर कर रहा है तो आपको भी उसे इग्नोर करना चाहिए। उस वक्त आपको अपने ऊपर फोकस करना है, अपने पार्टनर को ही प्रायोरिटी नहीं समझ लेना है। कुछ लोग गलतियां ये करते हैं कि अपने पार्टनर को ही प्रायोरिटी समझ लेते हैं, कि चीज़ों को बाद में कर देते हैं और अपने पार्टनर को पहले कर लेते हैं।
सबसे प्राथमिकता अपने पार्टनर को दे देते हैं, यहाँ तक कि अपने आप को भी प्राथमिकता नहीं देते हैं। इसकी वजह से आपका पार्टनर ये समझने लगता है कि आपकी लाइफ में अब वही सब कुछ है, आपके जीवन में उसके अलावा तो कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पे आपको ये गलतियाँ नहीं करनी है, आपको अपने पार्टनर को नहीं बल्कि अपने आप को प्रायोरिटी देना है, पार्टनर को सेकंड या थर्ड की जगह पे रखना है। और कुछ लोग क्या करते हैं कि अपने फैमिली, अपने रिलेशन, अपने दोस्तों से दूर हो जाते हैं और पार्टनर के इतने नज़दीक हो जाते हैं कि सबको भुला देते हैं। उनका पार्टनर फिर वही समझने लगता है कि इनके जीवन में मेरे अलावा तो कुछ है ही नहीं। यहाँ भी बहुत सारे लोग गलतियाँ करते हैं। अब समझने की बात ये है कि ये करते कौन लोग हैं। देखिए, जो व्यक्ति हमेशा शिकायतें करते रहते हैं, जो व्यक्ति प्यार के लिए तड़पते रहते हैं, जो व्यक्ति इमोशनल होते हैं, जो व्यक्ति कमज़ोर माइंडसेट के होते हैं, ये गलतियां वही लोग करते हैं। आप जो मेरा वीडियो देख रहे हैं उनमें से आपको डिसाइड करना है कि आप कमज़ोर माइंडसेट के हो या पावरफुल माइंडसेट के हो। जो व्यक्ति कमज़ोर माइंडसेट का होगा वो व्यक्ति ज़्यादा दिन तक इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर ही नहीं पाएगा। कुछ दिनों तक तो वो अपने पार्टनर से बात नहीं करेगा, लेकिन अंदर अंदर डरता रहेगा। आपको अपने पार्टनर से बात नहीं करना है, लेकिन सिर्फ उसका बैठ के इंतजार नहीं करना है, अपने आप पे काम करना है, अपने आप को ग्रो करना है, कुछ अच्छी बुक पढ़ना है, कुछ अच्छी हॉबी जो, जो आपको पसंद है वो चीज़ें आपको इस दौरान करना है। ये नहीं कि बस एक महीने हमने फ़ोन कॉल नहीं किया और इंतज़ार कर रहे हैं कि कब पार्टनर का कॉल आएगा। देखिए, दो लोग होते हैं जो पार्टनर बनते हैं, उनमें से एक व्यक्ति ऐसा होता है जो कमज़ोर माइंडसेट का होता है और दूसरा ऐसा होता है जो पावरफुल माइंडसेट का होता है। जो व्यक्ति ये बोल रहा है कि उसका पार्टनर उसे इग्नोर कर रहा है, हमने सब कुछ करके देख लिया फिर भी उसका पार्टनर नहीं मान रहा है या उन पे ध्यान नहीं दे रहा है, तो समझ जाओ कि आपका जो पार्टनर है वो वो चीज़ें अप्लाई कर रहा है जो वहाँ पे वीडियो पे बताया जाता है, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हो और इसी वजह से आप प्रॉब्लम में हो। अगर आप करना चाहते हो तो जैसा आपका पार्टनर कर रहा है और आप परेशान हो रहे हो, वैसा आपको सोचना पड़ेगा। और मैं एक चीज़ और बता दूं कि जहाँ पे दोनों पावरफुल माइंडसेट के आदमी हो जाते हैं ना, वहाँ रिलेशनशिप चलते भी नहीं है। रिलेशनशिप हमेशा ऐसे ही लोगों के साथ चलते, एक कमज़ोर माइंडसेट का होता है, एक पावरफुल माइंडसेट का होता है। एक अपने मस्ती में मस्त रहता है और एक उसके पीछे परेशान रहता है। एक को ज़्यादा फिक्र तक नहीं होती और दूसरा हमेशा उसकी फिक्र करता रहता है। आपने कई जगह ऐसे रिलेशनशिप देखे होंगे, तभी वो रिलेशनशिप चल पाते हैं। अगर आप भी उनके जैसा करने लगोगे तो शायद रिलेशनशिप नहीं चल पाता है। अब आपको डिसाइड करना है कि आप कमज़ोर माइंडसेट के हो या पावरफुल माइंडसेट के हो। आप अगर ताकतवर हो तो ये वीडियो आपके लिए काम करेगा, भले आपको अभी जानकारी नहीं है लेकिन आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप में दृढ़ निश्चय करने की ताकत है, आप में ठानने की शक्ति है, आप जो सोच लेते हो उस पर कायम रहते हो, इसके बाद अगर आप अप्लाई करते हो और अगर आपका पार्टनर नहीं भी ध्यान देता है तो आप समझ जाओ कि वो व्यक्ति आपके लिए है ही नहीं। और जब आप एक अच्छे इंसान बन जाते हो, जब आप अपने ऊपर फोकस करते हो, जब आपकी ग्रोथ हो जाती है, जब आपका माइंड अच्छी चीज़ों को आकर्षित करने लगता है, जब आपका माइंड अच्छी चीज़ें सोचना शुरू कर देता है, तब आपको ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको कौन भाव दे रहा है, कौन नहीं दे रहा है, कौन आपको इग्नोर कर रहा है और कौन आपसे अच्छे से बात कर रहा है। इन चीज़ों पे आपका ध्यान ही नहीं जाएगा। ये ध्यान ही हमारा तब तक जाता है जब तक हमारे अपने पास कोई काम नहीं होता करने के लिए, कोई चीज़ नहीं होती सोचने के लिए, कोई बड़ी प्लानिंग नहीं होती हमारे साथ, तब तक हम इमोशनली वीक होते हैं। जब तक हम ऐसी बातें सोचते रहते हैं कि हमारा पार्टनर हमसे दूर चला गया तो क्या होगा, हमारा पार्टनर हम पे ध्यान नहीं देगा तो क्या होगा, हमारा पार्टनर हमें छोड़ देगा तो क्या होगा, ये सारी चीज़ें वही लोग सोचते हैं जो कमज़ोर माइंडसेट के होते हैं। जो लोग समझदार होते हैं, जो जो रिलेशनशिप को समझते हैं, जो ह्यूमन साइकोलॉजी को समझते हैं, जो रिश्तों को मैनेज करना जानते हैं, वो लोग कभी भी शिकायतें नहीं करते, लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। लोग उनसे दूर जाना ही नहीं चाहते। जिस तरह से आप अपने पार्टनर के बारे में डर रहे हो ना, उस तरह से सामने वाला व्यक्ति आपके लिए डरता है। हो सकता है कि आप अपने पार्टनर के लिए डर रहे हो, लेकिन आपका पार्टनर बिंदास हो, उसे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है कि आप क्या सोच रहे हो। तो ऐसा रिलेशनशिप में होता है। बस आपको ये ध्यान देना है कि आप क्या हो। आप जैसे भी होंगे, आपके साथ रहने वाला व्यक्ति आपके साथ वैसा ही व्यवहार करेगा। अगर आप कमज़ोर माइंडसेट के हो, आप दिन भर शिकायतें करते हो, आप डर रहे हो कि आपका रिलेशनशिप चलेगा या नहीं चलेगा, आपका पार्टनर आपके साथ अच्छे से व्यवहार करेगा या नहीं करेगा, क्यों नहीं कर रहा है, सारा दिन आप यही सोचते रहते हो, तो एक दिन आपका पार्टनर भी आपसे इरिटेट हो जाएगा और वास्तव में आपको छोड़ के चला जाएगा। जैसा आप सोचोगे। कई वीडियो मैंने इस पे भी बनाए हैं कि अट्रैक्शन का नियम काम करता है। अगर आप हमेशा निगेटिव चीज़ें सोचते रहोगे तो आप निगेटिव चीज़ों को ही अट्रैक्ट करोगे। और अगर आप सोच रहे हो कि आपका पार्टनर आपको तवज्जो नहीं दे रहा है, आपका पार्टनर आपसे अच्छे से व्यवहार नहीं कर रहा है, आपके अंदर कुछ ना कुछ कमियां हैं, तो वास्तव में ये चीज़ें आपके साथ होना शुरू हो जाएंगी और आप कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए हमेशा पॉजिटिव माइंडसेट रखो, सोचो कि आप में वो पावर है, आप में वो अट्रैक्शन है, आप किसी को भी अट्रैक्ट कर सकते हो, आपको कोई छोड़ के जाना नहीं चाहेगा। आप में वो खूबी है, आप में वो कला है, आप रिलेशनशिप को बेहतर मैनेज करना जानते हो, आप रिश्तों को निभाना जानते हो, आप अपने पार्टनर को खुश रखते हो, आप अपने पार्टनर के साथ बहुत खुश हो, ये सारी चीज़ें जब आप सोचना शुरू करोगे, जब आप अपने आप में फील करोगे कि आप पावरफुल माइंडसेट इंसान हो, और ये सब चीज़ें तभी आप कर सकते हो जब आप बुक पढ़ोगे, जब आप अच्छी चीज़ें समझना शुरू करोगे, जब आप अट्रैक्शन के नियम को जानोगे, जब आप ह्यूमन साइकोलॉजी को जानोगे। तो बेहतर है कि आप अपने माइंड की ग्रोथ के लिए कुछ बुक पढ़ना शुरू कीजिए। और ये चीज़ें संभव हैं, ये मैंने कर दिखाया है। पहले मुझे भी ऐसा लगता था, जब मैं ये सब चीज़ें नहीं समझती थी तो पहले मुझे भी यही सारी चीज़ें लगती थी। मैं भी बहुत इमोशनल थी, मैं भी चीज़ों को निगेटिव वे में देखती थी। लेकिन जब से मुझे समझ में आ गया अट्रैक्शन का नियम क्या होता है, आकर्षण का सिद्धांत क्या है, ह्यूमन साइकोलॉजी क्या है, लोग आपको क्यों पसंद करते हैं, लोग आपको क्यों नापसंद करते हैं, लोग आपके साथ कब बात करना पसंद करते हैं, लोग कब आपसे इरिटेट होते हैं, अगर आप भी ये चीज़ें समझने लगोगे ना तो ज़िंदगी में रिलेशनशिप बनाना बहुत ईजी हो जाएगा, रिश्तों को निभाना आसान हो जाएगा। और जो आपकी ये परेशानियां हैं, काफ़ी महिलाओं की परेशानियां होती है, काफ़ी पुरुषों की परेशानियां होती है। कोई महिला पुरुष से परेशान है कि मुझे ध्यान नहीं दे रहे, कोई पुरुष महिला से परेशान है कि मेरी पत्नी मुझे छोड़ के चली गई। ये सब क्यों होता है? ये एक ह्यूमन नेचर होता है और ये चीज़ें आपको समझना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप इन चीज़ों को नहीं समझोगे तब तक आप वीडियो तो देख लेते हो, कुछ दिनों तक आप चीज़ों को अप्लाई भी कर लेते हो, लेकिन आप धैर्य नहीं रख पाते हो, आपके अंदर दृढ़ शक्ति नहीं होती है, आप संकल्प का पावर कम होता है आपका, आप किसी चीज़ को संकल्पित नहीं हो पाते हो, समर्पित नहीं हो पाते हो, आप डर जाते हो, आप घबरा जाते हो कि कहीं आप ऐसा कर रहे हो तो और ज़्यादा ना आपके साथ नुकसान हो जाए। अरे ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, व्यक्ति आपके साथ नहीं रहेगा। तो जो व्यक्ति आपके साथ नहीं रहना चाहता, जो व्यक्ति आपके साथ अच्छे से व्यवहार नहीं कर रहा है, उस व्यक्ति के साथ ज़बरदस्ती रह के भी आप क्या कर लोगे। आप इस लायक बनो, आप इतने काबिल बनो कि लोग आपको पसंद करें, लोग आपके साथ रहना चाहें। जो भी व्यक्ति शिकायतें कर रहा है और जो भी व्यक्ति ये कहता है कि मैं कमज़ोर हूँ, मेरे साथ अत्याचार हो रहा है, मेरे साथ जुल्म हो रहा है, मेरा पार्टनर मुझे इग्नोर कर रहा है, ध्यान नहीं दे रहा है, मुझे छोड़ रहा है, किसी और के पास चला गया है, समझ जाओ कि आप कमज़ोर माइंडसेट के व्यक्ति हो। कहीं ना कहीं कमज़ोरी आप में है। अपनी कमज़ोरियों को समझो, अपनी कमज़ोरियों को जानो और उन्हें दूर करने की कोशिश करो। अगर आप चाहते हो कि आपका पार्टनर आपके लिए पागल हो, जिस तरह से आप उसके लिए पागल हो, तो आपको इन चीज़ों को ध्यान रखना होगा। कई बार मैंने वीडियो में बताया है, लेकिन आज के बाद आपको समझ में आ चुका होगा कि ये काम क्यों नहीं कर रहा है। आप में वो दृढ़ इच्छा नहीं होती है, आप में धैर्य नहीं होता है, आप में संकल्प करने की ताकत नहीं होता है, आप एक पावरफुल माइंडसेट इंसान नहीं होते हो, जिस वजह से आप उन चीज़ों को सुन तो लेते हो, चाह भी लेते हो, लेकिन अप्लाई नहीं कर पाते हो। सही कहा ना मैंने? सोचिए, अपनी कमजोरियों को पकड़िए और आपके लिए यही एक बेहतर उपाय है कि आप अपनी कमजोरियों पे काम करें। दूसरे व्यक्ति की शिकायतें करके, दूसरे व्यक्ति के बारे में बात करके आप उसे अपने जीवन में रोक नहीं सकते हैं। आप सिर्फ अपने आप पे काम करके, जैसा कि मैंने बताया, हमेशा पार्टनर से आप ही कॉल मत करो, मौका दो उसे भी कि वो आपको कॉल करे, वो भी समझ सके रिश्ते की अहमियत को। इतना धैर्य रखो अपने साथ। अगर एक दिन दो दिन कॉल नहीं भी आता है तो थोड़ा आप धैर्य रखो, आप ही हमेशा पहल मत करो। एक आध बार चलता है, लेकिन हर बार अगर आप ही पहल कर रहे हो तो रुक जाओ। दूसरी बात कि अपने पार्टनर को अपने से ज़्यादा प्रायोरिटी मत दो। फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी खुद के लिए होना चाहिए, उसके बाद पार्टनर आता है। आपके रिश्तेदार, आपके माता-पिता, इन लोगों को भी प्रायोरिटी होना चाहिए। तीसरी बात, अपने करियर, अपने गोल, अपने आप को ऊंचा इंसान बनाने की कोशिश करो। शायद आप समझ पा रहे होंगे, अगर आप इस तरह के व्यक्ति हैं तो ही आप दूसरे व्यक्ति को अट्रैक्ट कर सकते हैं, दूसरे व्यक्ति को अपने प्यार में पागल कर सकते हैं, ना कि दूसरों पे ध्यान दे के, ना कि दूसरों की शिकायतें करके, ना कि पति की पत्नी की शिकायतें करके, मेरी पत्नी मुझे छोड़ के चली गई, मेरा बॉयफ्रेंड मुझे छोड़ के चला गया, ये सब नहीं है। इंसान रहना किसके साथ चाहता है, आप खुद को देखो ना, आप किसके साथ रहना पसंद करते हो, आप किसके लिए पागल हुए जा रहे हो, उसमें क्या ऐसी खूबी है जो आप उसके लिए अट्रैक्ट हुए जा रहे हो, क्या वो खूबी आपके अंदर है, क्या आप वैसे व्यक्ति हो, सोचो। तो कई लोगों की ये शिकायतें थी कि आपके वीडियो देखने में तो बहुत अच्छे लगते हैं, हमें समझ में भी आते हैं, लेकिन हम अप्लाई नहीं कर पाते। तो शायद आप समझ पाए होंगे कि आप अप्लाई क्यों नहीं कर पा रहे हैं। अपने आप को ऑब्जर्व करो, आप किस कैटेगरी में हो, आप कैसे व्यक्ति हो। इस दुनिया में वही कामयाब होता है जो पावरफुल माइंडसेट का इंसान होता है। सब आपके दिमाग से ही होता है और अपने दिमाग को ट्रेंड करने के लिए आपको सही ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। नॉलेज की बुक पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ह्यूमन साइकोलॉजी की बुक पढ़िए, गीता पढ़िए, बहुत सारी बुक है आज के समय में तो। कुकू एफएम ऑडियो बुक जो आपकी हेल्प करता है। लेकिन अगर आज भी आप नहीं समझ पा रहे हो ना, तो बस शिकायतें ही करते रह जाओगे, इसके उसके वीडियो देखोगे, लाइक करोगे, कमेंट करोगे, बातें करोगे, सोचोगे, लेकिन कर कुछ नहीं पाओगे। अगर आप वास्तव में करना चाहते हो तो अपने आप में ताकत पैदा करो, पावरफुल इंसान बनो। हर किसी में कमजोरियां होती है, अपनी कमजोरियों को ख़त्म करो। लोभ, लालच, मोह, माया, रिलेशनशिप में इन्हीं सब चीज़ों के कारण तो रिश्ते खराब होते हैं। निस्वार्थ प्रेम करो, दम रखो जो आपके साथ है उसे खुशियां देने की, ना कि खुशियों की भीख मांगने की।
तो शायद आप समझ पा रहे होंगे। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करूँगी, समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। इतनी सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं आप समझ पाए होंगे कि रिश्तों में आप क्या गलती करते हो, ये तो पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन रिश्तों में आप उसे अप्लाई कैसे करोगे ये आज का वीडियो देखने के बाद आपको शायद समझ आया होगा कि आप कहाँ कमी रख रहे हो, कहाँ गलतियाँ हो रही हैं और क्या चीज़ ऐसी है जिसके कारण आप अप्लाई नहीं कर पा रहे हो। तो क्या समझ में आया, कितना समझ में आया और आगे आप क्या कर सकते हो, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप मुझसे डायरेक्ट क्वेश्चन करना चाहते हो, फेसबुक पेज पे मैं तीन दिन शाम आठ से साढ़े आठ के बीच लाइव आती हूँ, वहाँ आप मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट होके अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। अगर आप पर्सनली कॉल करना चाहते हैं तो आप मेरी कॉल बुक भी कर सकते हैं। कॉल बुक करने के लिए इंस्टाग्राम या फेसबुक मैसेंजर पे डीएम करें। तो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों और ज़रूरतमंद लोगों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। रोजाना अगर आप हमारे चैनल पे ऐसे ही वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो अगर आप फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो पेज को फॉलो करें, स्टार देके हमें सपोर्ट जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ नेक्स्ट टाइम। तब तक आप सभी लोगों को वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।